नमस्कार, कोल्हान प्रमंडल के साप्ताहिक न्यूज़ डायरी में मैं राजलक्ष्मी आपका स्वागत करती हूँ। चलिए हम नज़र डालेंगे अ, सात बड़ी खबरों पर जो इस सप्ताह सुर्खियों में रही। सबसे पहले हम बात करते हैं बागबेड़ा थाना क्षेत्र के गांधीनगर में पत्नी और प्रेमी के द्वारा मिलकर किए गए पति और ससुर की हत्या की। इस सप्ताह गुरुवार को गला दबाकर हत्या का सनसनीखेज मामला सामने आया, जहां घटना की जांच करने खुद एसएसपी डॉक्टर एम तमिलवनन पहुंचे और सभी बिंदुओं पर जांच करते हुए 24 घंटे के अंदर ही मामले का उद्भेदन कर दिया। एसएसपी तमिलवनन ने प्रेस वार्ता कर मामले का खुलासा करते हुए बताया कि पति राजू मोहंती पत्नी को प्रेमी के साथ आपत्तिजनक हालत में देख आग बबूला हो गया था, जिसके बाद दोनों के बीच खूब मारपीट हुई। इसी दौरान पत्नी दीपा और प्रेमी जितेंद्र ने मिलकर गुरुवार की रात साढ़े दस बजे राजू की हत्या किचन में ही कर दी। इसके बाद सोई अवस्था में ही राजू के पिता सुशील मोहंती की भी हत्या दुकान में गला दबाकर कर दी। हत्या करने के बाद दोनों के शव को कमरे में ले गए और फिर उसे बरामदे में लाकर रख दिया। वहीं पिछले रविवार आयोजित हुए टाटा स्टील निबंधित आश्रित बहाली परीक्षा में फर्जी परीक्षार्थियों के पकड़े जाने का मामला भी सामने आया है। इस परीक्षा में आठ फर्जी परीक्षार्थी पकड़े गए, जबकि एक भागने में कामयाब रहा। शहर में विभिन्न परीक्षा केंद्रों पर फर्जी परीक्षार्थी के शामिल होने की जानकारी परीक्षा नियंत्रक ने पुलिस को दी। इसके बाद बिष्टुपुर पुलिस ने टीम के साथ फर्जी परीक्षार्थियों को हिरासत में ले लिया। इस मामले में 22 लोगों के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज की गई है। पकड़ाए युवकों ने अन्य केंद्रों में फर्जी परीक्षार्थियों की जानकारी दी, जिसको स्कूल के पकड़े गए फर्जी परीक्षार्थियों ने केएमपीएम वोकेशनल कॉलेज राजेंद्र नगर विद्यालय में भी दूसरे के बदले पैसे लेकर परीक्षा दे रहे युवकों के बारे में बताया। इसके बाद धातकीडीह ए ब्लॉक निवासी अजहर अली अंसारी के बदले परीक्षा देने आया पीलीभीत के हसीब अहमद को भी पकड़ा गया। वहीं जो जुगसलाई मिल्लत नगर के मोहम्मद रियाजुद्दीन के बदले परीक्षा देने राहुल अमीन को भी पकड़ा गया। राजेंद्र विद्यालय परीक्षा केंद्र में कदमा उलियान धनंजय पथ निवासी अशोक कुमार के बदले परीक्षा देने बिहार के नालंदा के नूरसराय के निवासी अभिषेक कुमार को भी पकड़ा गया। उसी सेंटर से बागबेड़ा हरहर गुट्टू निवासी विकास सिंह के बदले परीक्षा देते बिहार शरीफ का मोनू भी पकड़ा गया। जांच के दौरान जेएच तारापुर स्कूल में मानगो आजाद नगर चुना शाह कॉलोनी निवासी मोहम्मद अकील के बदले परीक्षा देने आया अकील प्रवेश पत्र स्कूल में ही फेंक कर फरार हो गया। पकड़े गए सभी परीक्षार्थी को सोमवार को अदालत में प्रस्तुत किया गया, जहां से वे सभी जहां से सभी को न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया है।
तो इस सप्ताह सुंदरनगर थाना क्षेत्र में नशे में धुत सीआरपीएफ जवान की कार से दुर्घटनाग्रस्त दंपति की मौत का मामला भी खूब सुर्खियों में रहा। घटना में मृतक राजदोहा के रहने वाले गिरी सरदार और उनकी पत्नी सूरजमणि है। दुर्घटना रविवार देर शाम की है, जहां पति पत्नी बाइक से साकची बाजार से घर की ओर लौट रहे थे। उसी दौरान नरवा की ओर से सुंदरनगर की तरफ जा रहे एक तेज रफ्तार कार ने कदमडीह मोड़ के पास बाइक सवार गिरी सरदार और उनकी पत्नी को अपनी चपेट में ले लिया। दुर्घटना में दोनों गंभीर रूप से घायल हो गए थे। इस दुर्घटना से आक्रोशित स्थानीयों ने कार चालक सीआरपीएफ के जवान चंदन सिंह की पकड़कर जमकर पिटाई कर दी। इसके बाद सूचना मिलने पर पहुंची पुलिस के हवाले कर दिया। वह नशे में धुत पाया गया था, जबकि पुलिस ने कार से शराब की बोतल भी बरामद की थी। वहीं मंगलवार को स्थानीयों ने 25 लाख रुपए मुआवजे और एक आश्रित को सरकारी नौकरी की मांग करते हुए सुंदरनगर चौक पर आठ घंटे तक शव के साथ प्रदर्शन भी किया। समझौते के बाद वहां से ग्रामीण हटे। वहीं आदित्यपुर स्थित बीएमडब्ल्यू कंपनी के ठेका कर्मी 50 वर्षीय शिवेंद्र नारायण शिव की शुक्रवार को संदिग्ध अवस्था में मौत के मामले ने भी काफी तूल पकड़ा। शिवेंद्र आदित्यपुर के शेरे पंजाब चौक स्थित आनंद भवन में रहते थे। परिजनों को घटना की जानकारी शुक्रवार सुबह छह बजे मिली। जब वे लोग एमजीएम अस्पताल पहुंचे तो पाया कि शिवेंद्र की मौत हो चुकी थी। परिजनों ने पाया कि शिवेंद्र के गले और हाथ पर धारदार हथियार से वार के निशान हैं, जिसके बाद परिजनों ने कंपनी परिसर में शिवेंद्र की हत्या या फिर दुर्घटना की आशंका जताते हुए बवाल शुरू कर दिया। परिजनों की लिखित शिकायत के बाद आदित्यपुर थाना में कंपनी प्रबंधन के खिलाफ हत्या की प्राथमिकी दर्ज की गई। उसके बाद कंपनी मालिक की गिरफ्तारी की मांग करते हुए परिजन सहित भाजपा नेता थाना परिसर में ही धरने पर बैठ गए। इस दौरान कंपनी पर आरोप लगाते हुए शिवेंद्र के साले सरोज सिंह ने कहा कि कंपनी परिसर में दुर्घटना के बाद शव को कंपनी से बाहर निकाला गया है। कंपनी में मशीन के पास अभी भी खून गिरा हुआ है। इससे स्पष्ट होता है कि उनके बहनोई की कंपनी परिसर के अंदर ही मौत हुई, जबकि इसे कंपनी के बाहर दुर्घटना में मौत का मामला बताकर प्रबंधन मामले की लीपापोती करने में जुटा हुआ है। दिन भर चले धरने के बाद रविवार कंपनी प्रबंधन से हुई वार्ता में 9 लाख के मुआवजे पर सहमति बनी। पुलिस वाला बनकर एक बार फिर से गहनों की ठगी का मामला सप्ताह सामने आया। घटना काशीडीह स्थित चंद्राबली अपार्टमेंट के पास की है।
अपार्टमेंट में रहने वाली उषा देवी बाराद्वारी मैदान से मॉर्निंग वॉक कर अपने घर लौट रही थी। उषा देवी के अनुसार अपार्टमेंट की गेट से वो भीतर आ रही थी, तभी दौड़ता हुआ एक युवक उनके पास पहुंचा। युवक ने कहा कि पुलिस वाले उसे बुला रहे हैं। दो दिन पहले एक महिला से छिनतई हुई है, इस कारण हम लोग सिविल ड्रेस में महिलाओं को जेवर पहनकर घूमने से रोक रहे हैं। आप भी अपने जेवर खोलकर कागज में रख ले। पीड़िता उषा देवी ने कहा कि उस वह उस युवक के झांसे में आकर अपने हाथ से दोनों कंगन, अंगूठी और गले की चेन निकाल ली। इस बीच युवक ने अपने जेब से सादा कागज निकाला और उस जेवर को उसमें रख दिया। इसके बाद पीड़िता ने उस कागज को साड़ी से बांधकर घर लौट गई। घर लौटने पर कागज को खोला तो जेवर गायब थे। कुल जेवरों की कीमत करीब पाँच लाख रुपए बताई जा रही है। वहीं दूसरी तरफ शहर में साइबर क्राइम अपराधियों ने इस सप्ताह उन्नीस लाख की ठगी को अंजाम दिया है। बदमाशों ने गोलमुरी पंजाबी लाइन रिफ्यूजी कॉलोनी के पास रहने वाले कुलदीप और भगवंत सिंह के संयुक्त खाते से बुधवार को 19 लाख रुपए उड़ा लिए। रुपयों की निकासी में साइबर बदमाशों ने फर्जी चेक को माध्यम बनाया। इसकी जानकारी जब खाते धारक को मिली तब वे बैंक पहुंचे और फिर डिटेल लेकर सीधे बिष्टुपुर के साइबर थाने पहुंचे और मामला दर्ज करवाया। मामले में आरोपी जियो कंपनी और पीएनबी साकची बैंक को भी बनाया गया है। भुक्तभोगी का कहना है कि उनका बैंक खाता पंजाब नेशनल बैंक के साकची ब्रांच में है। जिस चेक के माध्यम से उनके खाते से रुपयों की निकासी की गई, वह चेक आज भी उनके पास ही है। ऐसे में कैसे रुपयों की निकासी हो गई? उनका कहना है कि उनके पास जियो कंपनी का मोबाइल नंबर है और रुपयों की निकासी होने के बाद उन्हें जानकारी तक नहीं मिली। रुपयों की निकासी न्यू दिल्ली के रहने वाले आलोक कुमार और विष्णु कुमार यादव की ओर से आईसीआईसीआई बैंक से की गई है। इसमें एक चेक गाजियाबाद शालीमार गार्डन निवासी शहजाद के नाम पर है, जबकि दूसरा पटना एग्जीबिशन रोड के रहने वाले शुभम कुमार के नाम पर है। तो Jamshedpur एफसी ने आईएसएल के आठवें सीजन के आखिरी लीग मैच में एटीके मोहन बगान को एक जीरो से हराते हुए लीग शील्ड अपने नाम कर लिया। लीग मैचों की समाप्ति के बाद अंक तालिका में टॉप पर रहने वाली टीम को यह सम्मान दिया जाता है। Jamshedpur एफसी ने लगातार सात मैच जीतने का भी रिकॉर्ड अपने नाम किया है। बेहद कड़े और रोमांचक मैच का इकलौता गोल Jamshedpur के लिए ऋत्विक दास ने किया। Jamshedpur ने इस जीत के साथ ही अंक तालिका में पहला स्थान हासिल किया। टीम के 20 मैचों में 13 जीत, 3 हार और 4 ड्रॉ के साथ कुल 43 अंक है। वहीं सेमीफाइनल में जगह बना चुकी एटीके मोहन बगान अंक तालिका में 20 मैचों के साथ सैंतीस अंक के साथ तीसरे स्थान पर रही। सेमीफाइनल में पहुंचने वाली पहली टीम बनने वाली हैदराबाद अड़तीस अंकों के साथ दूसरे नंबर पर है।
तो इस सप्ताह की सात बड़ी प्रमुख खबरों में बस इतना ही। इसी तरह की तमाम छोटी बड़ी जानकारियों के लिए बने रहिए Live लगातार के साथ।
न्यूज अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आप हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। बने रहे लगातार डॉट इन के साथ।